हलो एरुबन, चर्चित मुद्धों की शंखला में एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है लोग सभा चुनाव साथ चरणों में होना है, इसमें से छे चरण के चुनाव संपन हो चुके हैं लेकिन इस लोग सभा चुनाव में लगातार यहाँ पर विवाद भी है, विवाद है वोटर टर्नाउट डेटा को ले करके सुप्रीम कोर्ट में इसको ले कर याज का दायर की गई जहाँ पर सुप्रीम कोर्ट ने भी यहाँ पर इस मैन पावर की कमी के कारण निर्वाद चन आयोग पर बूथ वाइस डेटा जारी करने को लेकर फॉर्म सित्रसी की जयानकारी साजा करने को लेकर यहाँ पर उनके पक्ष में फैसला सुनाया है आज हम यहाँ पर इस मुद्दे का विशलेशन करेंगे क्योंकि यहाँ पर इस फैसले के पर शाथ इसी ने कहाए कि वो बूथ वाइस डेटा या वोटर टरन आउट जो डेटा है वो जारी करने में देर नहीं करेगा तो इससे पहले यहाँ पर देरी क्यों हो रही थी देखा जाए इसमें कितना अंतर आ रहा था और इसी पूरी प्रक्रिया में क्या कोई समस्या है या यहाँ पर सिर्फ एक गलत नेरेटिव इसके संदर में फैलाय जा रहा है पूरे यहाँ पर मुद्धे को एक-एक करके विध डेटा यहाँ पर समझने का प्रयास करते हैं सबसे पहले देखे यहाँ पर जो चुनाव आयोग का खायना है पहले उस बात पर देख लेते हैं चुनाव आयोग ने सनिवार को क्योंकि 26 को यहाँ पर छटे चलाण के चुनाव हुआ उससे फैसले में यहाँ पर जो decision आया था उसके पस्चात यहाँ पी इसी ने कहा कि voter turnout data को जारी करने में देर नहीं कि जाएगी यहाँ पर चुनाव आयोग का कहना है यानि कि कोई भी किसी भी तरीके का data यहाँ पर change नहीं किया जा सकता यह यहाँ पर चुनाव आयोग कहता है चुनाव आयोग ने सुप्रेम कोर्ट को उस फैसले का स्वागत किया है जिसमें form 17C के data बूत वाइस वोटे टर्ण आयोट publish करने को लेकर कोई भी निर्देश देने से यहाँ पर इंकार कर दिया है अब यहाँ पर फैसला देखा जाए तो निर्वाचन आयोग के पक्ष में है चुनाव आयोग के पक्ष में यहाँ पर आया है और उसके बाद देखा है जो चटे चरण का यहां पर चुनावगा चटे चरण के पर्षाथ यहां पर जो data निकल कर आया है water turn-out निकल कर आया है उसको देखते हैं और face-wise यहां पर कितना अंतर है कि निराज़च्चान यह अंतर जादा देखने को बिला है उसको समझते है सुनाओ आयोग ने छटे चरण में 25 माई को वोटर टर्न आउट जारी यहां भी किया इसी ने बताए कि 63 समलो 37 प्रतिशत मतदान रहा इसमें से देखा जब पुर्षों के द्वारा 61.9% और महिलाओं का जो वोटर टर्न आउट रहा वो 64.95% रहा पुर्षों की तुलना में देखा जए तो महिलाओं यहां पर ज़ादा वोट यहां पर डाल रही है इसके साथ 6 चरणों की वोटिंग में आप तक सबसे ज़ादा जो वोटर टर्न आउट यहां पर डेटा बताता है वो है चौथे चरण जहां पर करीब 69.58% यहां पर वोट पड़ा है साथ में और अन्तीम चरण में देखा जाए जो कि यहां पर एक जून को वोटिंग होगी वो फाइनल यहां पर वोटिंग होगी कि 63.37 रहा पुर्शों ज़्यादा महिला यहां पर वोट कर रही है उसके हम फेस वाइस देख चरण यहां पर देखते हैं कितना अंतर आपको देखने को मिला है जो वोटर टरन आउट डेटा आपको जारी किया गया है साथ यह पुरुष और महिला की संदर में कितना यहां पर रहा है देखें फेस बन में देखें जो 19 अपरेल को आपको चुना हुआ है इसमें पुरुष जो है 66.22 वहीं महिला है 66.07 और ओवर ओल यहां पर टरन आउट रहा है जो वोटर टरन आउट हो 66.14% फेस तू 26 अपरेल को हुआ जहां पर पुरुष और होगा दोारा 66.99 और महिला कोला 66.42 टोटल 66.71 परसं आपको वोटर टरन आउट रहा फेस 3 आपको 7 मही के हुआ 66.89% यहाँ पर वोटर टर्न आउट रहा 64.41 पुरुस और 65.68% यहाँ पर महिलाएं तोटल यहाँ पर 65.68% आपको वोटर टर्न आउट रहा इसी तरीके से फेस 4 में देखें तो 69.58% पुरुस 68.73% महिलाएं और वोटर टर्न आउट डेटा जो सबसे जादा रहा है 69.58 इसके बाद फेस 5 जो 20 मही को यहाँ हुआ पुरुस 61.48 महिलाएं जो 63.00 और टोटल वोटर टर्न आउट रहा 62.2 इसके बाद जो चट्रे चरन का चुना हो रहा 25 मही को 61.95% आपके पुरुस 64.95% महिलाएं टोटल यहाँ पे 63.7% यह वोटर टर्न आउट अगर हम देखें तो आपको 66, 65, 69, 62, 63 आराउंड आपको 65, 66% आपको वोटर टर्न आउट अभी तक पहले 6 चणों का एवरेज आपको दिगल के आता है लेकिन जो मुद्दा यहाँ पर है मुद्दा रहा है जो वोटर टर्न आउट के डेटा जारी करने में समय के साथ इसमें आया हुआ अंतर और यह कई सारे राज्यों में हमें देखने को मिला है यहाँ पर अगर हम देखें कुछ यहाँ पर हैं महराश्ट्रा हैं उत्तवदेश, जारकंड, ओडिसा, बिहार और पश्यमंगार इसमें से अगर हम देखें टोटल आप देख सकते हैं 6 बड़े राज्यों में 0.14% से 5.91% तक की वोटिंग यहाँ पर बढ़ी है और कहाँ पर कितने बज़े, टाइम देखें, 7 बज़े, 12 बज़े और 22 में को, यानि कि अगले दिन के यहाँ पर जो वोटिंग रही जो टोटल यहाँ पर वोटिंग आपको देखने को मिली है महराश में देखें, 13 सीटे, 48% करीब यहाँ पर, 49% आराउंड, राज साम 7 बज़े, राज 12 बज़े तक यह 54.33 बहुँच किया और उसके बाद यह 56.89% बाइस में तो कहाँ पर वोटा, फाइनल डेटा आपको बताया गया है उत्त अबदेश की 14 सीटों पे, 97 समलो 59% आपको वोटर रहा साम 7 बज़े, यह थोड़ा सा बढ़ा 57.79 लेकिन अगले दिंखाए कि 58.02 परसेंट तक बढ़े है इसके बाद जारखन में हम देखे, 3 यहाँ पर आपको सीटे रहे, साम 7 बज़े यह 63% आपको वोटर रही, सा रात 12 बज़े तक 63.09 परसेंट रही, और 22 में तक 63.21 परसेंट हो गई ओडिसा में ऐसी 5 सीटों पर देखे, तक 60.72 परसेंट आपको वोटर रही, 69.3 से 4 परसेंट आपको वोटर रही रात 12 बज़े और अगले दिन तक यहाँ पर 73.50 परसेंट तक की वोटर पहुच जाती है, एक बढ़ा अनतर बिहार में देखे, 5 सीट में 52 परसेंट, फिर 54 परसेंट और अगले दिन तक यह 56 परसेंट तक आपकी वोटिंग पहुची, पश्चिम मंगाल की 7 सीटों में देखा जा, 73 परसेंट वोटिंग हुई, साम 7 बज़े तक, 12 बज़े तक यह 74.68 पहुच गया, और यहाँ पर 22 म और यही यहाँ पर देखा जा, तो निर्वाचन आयोग से लगातार सवाल किया जा रहे हैं, कैसा क्यूं हो रहा है, आप वोटर टन आउट डेटा जारी करने हम देर कर रहे हैं, उसका क्या कारण इस तरह कि यहाँ पर डेटा क्यूं बढ़ रहे हैं, और इससे संदे काम यह है कि इस तरह के संदेव को दूर करें, और किसी भी तरीके के देखें, लोग सबह चाहें चुनाओ हो या कोई अनुचुनाओ, इसमें किसी भी तरीके के यहाँ पर किसी भी कह सकते हैं, निर्वाचन आया मद्दाता या परत्यासी के अंदर इस तरह के संदेव आता इसके पीछे वो तर्ग भी देते हैं सुप्रीम कोट में दाखिले एफिडेफिट में आयोग ने 22 मईए को क्या कहा था उन्होंने कहा था कि फॉर्म 17 सी हर मद्दान केंदर पर डालेगे वोटों का एक रिकॉर्ड होता है और इसी के आधार पर वोटिंग डेटा का खुलासा करने से मद्दाताओं के बीच एक भ्रहम पैता होगा क्योंकि इसमें बैलेट पेपर की गिंती भी आपको शामिल होती है और बैलेट पेपर की गिंती आपको बाद में पढ़ती है उसको बाद में साह जोड़ा जाता है जिसके कारण यहां पर यह स्थिति भ्रहम में हो सकती जो कि आपको मुखरूप से अंतर इसमें दिखाई दे रहा है अयोग ने एक चीज और कहा है ऐसा कोई कानून नहीं जिसके आधार पर सभी मद्दान केंत्रों का फाइनल वोटिंग डेटा जारी करने के लिए कहा जा सके फॉर्म सत्रसी देखें तो केवल पोलिंग एजेंट को दे सकते हैं इसे किसी अन्यवक्ती संस्खा को देने के अनुमती नहीं है यानि कि कोई कानून भी रही है जहाँ पे आप इसमें दबाव बना सकें फॉर्म सत्रसी वह प्रमाणा पत्र है जिसमें पीठा सी नधिकारी सभी प्रत्यासियों को प्रमाणित करनके यहाँ पर आपको देता है और तीसरी वाल चुनाओं ने ये भी कहा है कि कई बार जीत हार का अंतर इतना नजदीक होता है कि आप वोटर फॉर्म सत्रसी के अमसार बूत पर पड़े कुल वोट और बैलेट पेपर को आसानी से यहाँ पर नहीं समझ पाएंगी और इससे समस्या होगी इसका इस्तमाल गलत तरीके चुनाओं प्रक्रिया पर कलंग लगाने के लिए किया जा सकता है जिसे मौझूदा चुनाओं में यहाँ पर आववस्था फैल सकती है यानि कि यहाँ पर देखा है उनका कहना है जो डेटा टर्नाओट में अंतर है कहना है आप जो मद्दान पढ़ने है जो बैलेट पेपर की चीज़े हैं इसको जोड़ करके साथ यहाँ पर कुछ हंतर आ रहा है और उसे यहाँ पर आम जनता फॉर्म 17C के मातम से समझ नहीं सकेगी और इस कारण से यहाँ पर हम 48 गंटे बीतर इस तरह कर डेटा जारी नहीं कर सकते हैं यह यहाँ पर निरवाचन आयोका कहना है इसके साथ यहाँ पर कुछ और चीज़े हैं जो यहाँ पर चलते जलते हम देख लेते हैं देखें चुनाव यहाँ पर संसिती छेतर के हर उमेदवार तो वोटर टर्न आउट डेटा हमेसा मौझूद रहता है नागरिकुले वोटर टर्न आउट डेट आप पर सातो दिन 24 गंटे आप जाकर इस डेटा को चेक कर सकते हैं उनके अप पर इसके लावाद तीन चीज़ें जो यहाँ पर चुनाव आयोग यहाँ पर करता है तीन बातें कौन कौन सी है पहला चुनाव आयोग खुद यहाँ पर संसिती छेत के हिसाब से मद्दाताओं की संख्या जारी करता है और यहाँ सब पब्लिक डोमेन यानि सालमी क्रूप से होता है फॉर्म सतरसी के जरी सभी मुईदवारों के पोलिंग एजेंटों के साथ वोटिंग वाले दिन शेयर किये वोटिंग डेटा को कोई भी बदल नहीं सकता सभी पांचो तैताली सीटों पर खड़े हुए सभी मुईदवारों के ऑथराइज एजेंटों के पास form 17 यहाँ पर आपको होता है या निकी जो चुनाओ लड़ रहे हैं उनके पास यह सारी जानकारी आपको होती है प्रेशनोट जारी कर वोटर टरन आउट के बारे में बताना लोगों के लिए एक और सुविदा है पांचरण में चुनाओ आयोग यहाँ पर 13 प्रेशनोट यहाँ पर जारी कर चुका है और वर्तमान समय की स्थिती यह है कि चुनाओ आयोग यहाँ पर अपने कैसके रूल से रिगलेक्शन से हिसाब से चीजों के यहाँ पर कर रहा है और वो यह भी कह रहा है कि यहाँ पर जो वर्तमान समय न्यूज यहाँ पर चल रही है वो गलत नर्रेटिव फर लाई जा रही है और यहाँ पर इस तरह कोई भी यहाँ पर डेटा इत्याद को लेकर परिवारता नहीं किया जा सकता लेकिन फिर भी देखा जाए लोगसभा चुनाव में कई सारे लोगों के मन में यहाँ पर इस डेटा को लेकर के संदेह जरूर हुआ है अंतिम चरण के मदान और उसके बाद यहाँ फिर फाइनल आपका रिजल्ट आने के पर शाथ क्या निर्वाचा नायोग इसको लेकर के भ्रह्म को दूर कैसे करेगा यह एक बड़ा सवाल होगा आज के लिए तना ही आज के लिए तने थैंक इसो मच और गट लग